Good morning my YouTube family, कैसे हो आप सब? और यहाँ पर सुबह सुबह मेरे ब्लॉग की शुरुआत हो चुकी है आज किचन से, जो कि मैं किचन में आ चुकी हूँ। बाकी का काम करने के बाद में नहाना वगैरह सब कुछ हो चुका है मेरा, और उसके बाद आ चुकी हूँ मैं किचन में। और किचन में बनानी है मुझे दो सब्जियाँ, तो दोनों को मैं एक साथ रख दिया है मैंने कढ़ाई में, जो कि ऑयल गरम हो रहा है और एक हो चुका है तो उसको मैं लग गई हूँ बनाने के लिए। बाकी सारी तैयारी मैंने कर ली है, जैसे सब्ज़ी वगैरह कट करके रख ली है। एक तरफ बना रही हूँ भिंडी की सब्ज़ी और वो भी प्याज वाली, और दोनों चीज़ें ना थोड़ी थोड़ी हैं। तो मैंने सोचा क्योंकि जो बड़े हैं ना हमारे मम्मी बाबूजी वगैरह, तो उनको भिंडी ज़्यादा पसंद नहीं है, खा लेते हैं लेकिन पसंद नहीं है उनको। जो कटहल होती है ना, कटहल ज़्यादा पसंद है उनको, दोनों को ही कटहल बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैंने सोचा चलो दोनों के लिए ना अलग-अलग बनाया जाए आज, क्योंकि बच्चों के लिए प्याज वाली बना देती हूँ और दूसरी तरफ ना उसको भी बना देती हूँ। तो इस तरीके से क्या होगा कि दोनों, दोनों सब्जियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी और हमारा काम भी हो जाएगा। तो मैंने इस तरीके से ना दोनों सब्जियाँ, एक तरफ मैंने भिंडी बना के रख दी हैं, वो भी प्याज वाली, बहुत टेस्टी भिंडी लगती हैं, और दूसरी तरफ बनाने लग गई हूँ मैं कटहल। और यहाँ पर कटहल ना मैंने, मैंने बॉईल करके नहीं बनाई है, और आज बनाऊँगी मैं कच्ची वाली कटहल। तो अभी मुझे किचन में काम भी करना है तो तब तक बन जाएगी आराम से। और इस तरीके से भी बहुत अच्छी लगती है कटहल ना, बहुत तरीके से बनती है, जैसे कि आप बॉईल करके भी बनाते हैं और एक फ्राई करके भी बनाते हैं उसको। तो बाकी यहाँ पे मैंने कटहल भी फ्राई कर दी है और सभी। और दूसरी तरफ मेरी भिंडी तो बहुत जल्दी बन जाएंगी, इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा जब तक मैं बाकी के काम करूँगी। और इसमें थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा जो कि गलने में थोड़ा टाइम लगता है इसमें। और बाकी देखो मैंने दोनों चम्मच भी अलग-अलग ले रखी हैं, क्योंकि प्याज से अलग रखना है बिल्कुल भी। और बाकी यहाँ पे साफ़ सफाई भी मैं साथ ही साथ करती जाऊँगी। और दोनों सब्जियाँ बन रही हैं और उधर मैं आटा वगैरह भी लगा लेती हूँ, तो सारा काम ना फटाफट से हो जाता है किचन का, जो कि इस तरीके से हम काम करते हैं ना तो जल्दी काम हो जाता है। अगर हम किचन में ही लगे रहते हैं तो बहुत जल्दी। तो देखिए मेरी भिंडी की सब्ज़ी देखो टेस्टी सी बन के तैयार हो चुकी है, बहुत टेस्टी बनी थी। और थोड़ा सा ना इसमें मैंने आम भी डाला था, कच्चा वाला जो आम होता है। और दूसरी तरफ मेरी ये सब्ज़ी भी बन के तैयार हो गई है। रेसिपी शेयर नहीं की है आज मैंने, क्योंकि पहले कर चुकी हूँ मैं रेसिपी शेयर, तो इस वजह से मैंने रेसिपी शेयर नहीं की है। हेलो, राधे राधे, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Sunita Sharma चैनल पर। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। और अभी मैं सारा काम करके किचन का, <laughs> जो कि आप लोगों ने देखा, मैंने सब्जी बनाई थी, दो सब्जी बनाई, और बाकी जितना भी काम होता है ना किचन का, जैसे कि दूध गर्म करना हुआ, सुबह सुबह के बहुत सारे काम होते हैं। तो आजकल जैसे कि मेरे पैर में अभी चोट लगी हुई है, तो मैं इसी तरीके से काम करती हूँ। जैसे किचन में एक बार जाती हूँ ना, तो फिर सारा काम करके ही निकलती हूँ। तो अभी मैंने सारा काम कर दिया है, दोनों सब्जी बन गई हैं, आटा भी लग गया, और बाकी का जो भी काम था ना, बर्तन वगैरह साथ की साथ कर दिए। और अभी बाकी सब लगने लगे हुए हैं नहाने में, नहाने में पूजा करने में। मैंने नहा के और बस किचन का सीधा किचन में गई। फिर मैं मैंने कहा चलो किचन का काम ख़त्म करते हैं, और क्योंकि उसमें भी टाइम लगता है <laughs> किचन में। और अभी मैं थोड़ी देर के लिए बैठूंगी कमरे में, क्योंकि रेस्ट करूंगी, तब तक खाने का टाइम हो जाएगा ना, तो तब जाऊंगी मैं बनाने के लिए। जब तक थोड़ा कमरे में बैठूंगी। और आज तो ना, आज बहुत ज़्यादा परेशानी हो गई है मुझे, क्योंकि पैर की ना क्या हुआ, और इसीलिए मैं बहुत जल्दी नहाई आज, नहाने भी जल्दी गई, क्योंकि आज क्या हुआ, मेरी पट्टी खुल गई, थोड़ी सी पट्टी ऊपर से खुल गई थी। मैंने सोचा, मैंने कहा इससे ना थोड़ा आराम पड़ जाएगा शायद खोल के, लेकिन वो इतना घाव है ना कि मेरे पे रुका ही नहीं जा रहा। और मैं जल्दी से फिर नहा के आई, तब जाके मैंने थोड़ा प्लाजो पहना, <laughs> क्योंकि सलवार जो होती है ना वो बिल्कुल वो नहीं कर सकते उसको, तो इस वजह से ना मैंने वो पहना। और फिर थोड़ा सा मैंने कपड़ा लगा के रखा है अभी, मैंने कहा अभी नहीं जा रही मैं पट्टी बनवाने के लिए, थोड़ी लेट जाऊंगी। और हो सकता है कि जैसे खाना वाना बन जाएगा ना, तो उसके बाद में फिर मैं क्या करूँगी, उसे खोल के रखूँगी थोड़ी देर के लिए, तो फिर शाम को ही कराने जाऊँ, अभी कुछ पक्का नहीं पता। तो या तो खा, खाना बनाने के बाद मैं जाऊंगी पट्टी कराने, या फिर शाम को जाऊंगी, तो अभी कुछ पता नहीं है, देखूंगी। ज़्यादा परेशानी होगी <laughs> तो कराने जाना पड़ेगा, क्योंकि अभी उन्होंने भी बोला है कि अभी खोल के नहीं रख सकते, क्योंकि ये ज़्यादा घाव बहुत ज़्यादा है, तो इस वजह से। <laughs> और आज मुझे इतनी दिक्कत हो गई कि सहन ही नहीं हो रहा था मेरे को <laughs> बहुत ज़्यादा। तो फिर मैंने जल्दी से फटाफट से नहा के फिर किचन विचन का काम ख़त्म किया। और अभी ज़्यादा टाइम भी नहीं हो रहा, अभी ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा टाइम है, अभी पौने दस बज गए और मेरा सारा काम ख़त्म हो चुका है। अभी कोई नहा रहे हैं, कोई पूजा हो रही है किसी की, तो और प्रिया ना आजकल बाद में नहा के आती है, जैसे कि उसको कपड़े वगैरह होते हैं ना तो उसमें डाल के वो निकाल ले आती है, मशीन में निकाल देती है। और क्योंकि मेरे पे ना छत पे भी नहीं जाया जा रहा ऊपर, इस पैर की वजह से ना छत पे नहीं चढ़ाया जा रहा। तब जिस दिन से मेरा एक्सीडेंट हुआ है ना तब से मैं छत पे नहीं चढ़ी अभी <laughs> क्योंकि हो ही नहीं रहा। और तो बहुत सारी प्रॉब्लम हो गई है ना, तो मुड़ता ही है, बस सीधा सीधा रहता है बस। किचन का तो यह है कि मजबूरी है, करना पड़ता है काम, क्योंकि फिर <laughs> खाना भी नहीं मिलेगा अगर नहीं होगा। बाकी वैसे थोड़ी बहुत हेल्प करा देती है। अब मैं प्रिया को भी नहीं जगाती ना सुबह सुबह, जैसे कि सुबह के झाड़ू पोछा और ये होता है ना, तो मेरी जल्दी आदत है उठने की, सुबह सुबह करने की, तो उसको भी नहीं जगाती मैं। मैं धीरे धीरे ना कर लेती हूँ अपना काम जो शाम के बाकी होते हैं ना, जैसे बहुत सारे मुझे किचन में चक्कर लगाने पड़ते हैं या कुछ लेके आना पड़ता है, वो चीज़ें मैं प्रिया से कराती हूँ। तो अभी मैं थोड़ी देर पंखे में बैठूंगी क्योंकि गर्मी हो रही है, मैंने पंखा नहीं चलाया था। अभी कमरे में आके ना मैंने थोड़ी सी आप लोगों से बात कर लूँ, क्योंकि सुबह से डायरेक्ट मैं किचन में ही पहुँच गई थी आज। तो चलिए थोड़ी देर पंखे में बैठ लेती हूँ, फिर लगेंगे किचन का फिर से काम करने जो बाकी रह गया, रोटी वगैरह सेकना। तो और आज तो दोपहर के बाद में अब बातचीत हो रही है और वो भी हो रहा है रात का टाइम, जो कि शाम का भी मेरा रात का खाना पीना सब कुछ हो चुका है। उसके बाद में मैंने सोचा, मैंने कहा मैंने आप लोगों से तो बात की ही नहीं और अपनी वीडियो का भी एंड नहीं किया, तो मैंने सोचा चलो थोड़ी सी बात कर लेती हूँ। और शाम के टाइम ना मेरी बहन आ गई थी, जो कि अभी अभी शादी हुई है, आप लोगों ने वीडियो देखा हो, हो, होगा, जो मेरी बुआ जी की बेटी की शादी हुई थी ना, वो वाली मेरी बहन आ गई, बहन और उनके हस्बैंड, और वो भी मुझे देखने के लिए, जैसे कि उनको उनको पता चली गया था, क्योंकि यहाँ से जैसे मैंने वीडियो में बताया था ना, मैंने कहा बुआ जी, बड़ी वाली जो बुआ जी हैं उनको बुला रही हैं वो, तो वहाँ पे गए गए थे वो लोग, मतलब बुआ जी फूफा जी वो सब गए थे संडे को, पिछले संडे को आए थे शायद, मुझे ज़्यादा पक्का याद नहीं है, लेकिन वो आए थे ना, तो वो वहाँ पे होके गए, बहन के घर गए, तो उन्होंने बता दिया कि ऐसे ऐसे देखने के लिए आए थे हम। तो उनकी जो सासू माँ है ना, उनको भी पता चल गया, तो उनको बताया था ना, तो फिर उन्होंने बोला मेरी बहन से कि तुम भी देख के आओ, तुम्हारी बहन के चोट लगी हुई है तो देख के आना चाहिए इस तरीके से। तो अच्छा लगा मतलब कि ऐसी जो सोच होती है ना वो बहुत अच्छा लगता है कि देखो अभी ज़्यादा टाइम शादी को भी नहीं हुआ, फिर भी उन्होंने इस तरह से बोला कि आप घूम के आओ, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। जबकि मैंने बोला भी था कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो लोग आए, थोड़ी देर के लिए आए वो दोनों, शाम को देखने के लिए एक डेढ़ घंटे रुके, बहुत अच्छा लगा। तो यही पता चलता है मैंने मतलब धीरे धीरे ना सभी ज़्यादातर सब आ चुके, मेरे बुआ जी, दोनों बुआ जी, फूफा जी, भाई वगैरह सब आ चुके। और यहाँ से भी ना, जैसे यहाँ से आस पड़ोस में जितने भी मतलब मिलने वाले हैं ना, सब देख के एक एक को एक दूसरे से पता चल जाती है कि ऐसे हो गया, तो सब लोग देखने के लिए आ गए। तो मुझे बड़ी खुशी सी होती है, बहुत अच्छा लगता है कि सब लोग मतलब कितना मानते हैं मुझे, अच्छा लगता है मुझे बहुत ज़्यादा। तो चलिए फिर इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूँगी। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और जो न्यू चैनल पे आ रहे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और कमेंट ज़रूर करके बताना, लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए फिर बाय बाय।